हेलो एबरिबाइन स्वागत है आप सभी का आथ के संडे क्योंने सेसन में जिसमें आपके पूछे गए सवालों के जवाब देने की कोसिस करता हूँ आए शुरू करते हैं सवाल जबाब का सिलसला उससे पहले वीडियो को लाइक करके में सपोर्ट जरूर करें चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे लाल बटन दबा कर सबस्क्राइब कर लेना पहला सवाल पूछा है हनुमान भक्त में मिट्टम एक्जाम कब से होंगे दोजार चौविस पच्चिस तो ये पहले से ही सिस्टम सेट रहता है एक्जाम का और मिट्टम के जो एक्जाम हों अगला सवाल देखते हैं किसका पूछा है और आप अपनी सवाल हम तक शेयर कर सकते हैं हमसे इंस्टाग्राम से जुड़ सकते हैं आप हमसे वट्साप चैनल से हर तरह से जूड़ सकते हैं सारे लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्सिन में दे रहे हैं अगला सवाल कुछ मांगा ही नहीं जाता जब 10th का result आता है तो चाहिए आप SOSC से हो चाहिए आप N.I.O.S.O. open हो CVSC हो आउट ओ दिल्ली से हो प्राइबेटर सरकारियों कोई फरक नहीं पड़ता है आपका admission हो जाएगा बस इंट्रेंस टेस्ट में नाम आना बाकी रहता है मतलब आपको टेस्ट की तैयारी करनी होती है अगला सवाल रिसी ने पूछा है सर आप कहां तक पड़े हों क्या लगता है मैं कहां तक पड़ा होंगा मेरे नुले से या मेरे टॉकिंग बिहेवियर से वैसे मैं 12 फिल हूँ बाकि आपको क्या लगता है comment section में ज़रूर बताईए अगला सवाल पूछा है triple gaming सर इस बार open book exam में में होंगे classic tweet open book exam की मैंने बात की थी नय सेस्टन 24-25 में open book exam होंगे open book exam का मतलब होता है कि आप exam में बुक लेकर के जा सकते हो और किताब से यानि कि आप जो भी बुक लेकर जाएंगे उससे आप अंसर लिग सकते हो पहली बात तो यह है कि 6-8 के लिए नहीं था यह बोर्ड students के लिए था और इसमें 9-12 को include किया था 9-10-11-12 तो आठी तक तो कोई भी open book exam नहीं होगा रही बात 9 से लेकर के 12 तक तो यहां पर भी अभी trial basis है CBC का और यह October November में एक बार trial होगा मिटम में तो कोई लेना देना नहीं होगा भी तो final exam में होगा और इसके लिए कुछ selected school है जिन में open book exam होंगे आपका school है यह नहीं वो चेक करने के लिए अपने school examination में बात कर सकते हैं यह होगा 10 और 12 में है ना तो फर्स्ट राउंड 10 और 12 में होगा October में trial basis पे होगा बाकि अगर success रहा पोजिटिव रहा तो इसे final exam में रूल आउट कर दिया जाएगा यह लगबग मेरे ख्याल से वो सवाल ते जो आपने मुझे पूचे हैं कुछ और सवाल हो तो आप मुझे comment कर सकते हैं कोई भी doubt रहता है तो आप मुझे Instagram पे भी follow कर सकते अगली वीडियो में अगली update के साथ मिलते तब तक आप अपना ख्याल रखिए चैनल को subscribe करना बिल्कुल न बुले ताकि पलपल की educational update आपको लगातार मिलती रहेगी जहिन